हेलो फ्रेंड्स, vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश जूनियर शिक्षक भर्ती से संबंधित जो हमारी जीएस प्लस सोशल स्टडीज़ की जो क्लासेस चल रही हैं टॉप 40 वाली, ठीक है, उसमें आज की जो वीडियो है वो है वीडियो नंबर चौदहवीं, ठीक है, चौदहवीं यह क्लास है और इससे पहले तेरह क्लासेस हो चुकी हैं, ठीक है, और 1200 प्लस क्वेश्चन पहले मतलब परीक्षा से पहले करवाने की कोशिश यहाँ पे की जा रही है और यहाँ पे चौदहवीं ये वीडियो है, लगभग मतलब तीस वीडियो कम से कम परीक्षा से पहले आपके कंप्लीट करवानी है, ठीक है। और कुछ लोगों का, का कमेंट आया था कि सर जो क्वेश्चंस का लेवल है बहुत ज़्यादा हाई है, इतना हाई नहीं आएगा। तो मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि इजी जो है वो लगभग आप पढ़ चुके हैं और ये हाई नहीं है, ये वो चीज़ें हैं जो आपने पढ़ी नहीं है। और दूसरी चीज़ है कि अगर आपको ये हाई लग रहा है तो अभी ये आप कर लीजिए, मैं कुछ चीज़ें मैं तैयार कर रहा हूँ, अगर वो कंप्लीट हो गई तो आपको जो मीडियम लेवल का जो मटेरियल है वो भी बहुत जल्द ही बहुत कम समय में आपको कंप्लीट करवा दिया जाएगा। बस मैं कहे इसलिए नहीं रहा हूँ क्योंकि अगर बाई चांस मैं पहले बोल दे-, बोल दूँ और फिर बाई चांस मैं ना करवा पाऊँ तो फिर मुझे थोड़ा सा गिल्ट फील होता है कि मैं बोल भी दिया और मैंने कर भी नहीं पाया, ठीक है। तो बस इतना है। तो तब तक जो मैं करवा रहा हूँ इसमें आप लोग देखिए कि आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पे सही हो रहे हैं, ठीक है। टफ इसलिए है क्योंकि आपको आता नहीं है, ठीक है। अगर आपको आ जाएगा तो वो टफ रह ही नहीं जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से भारत में निम्नलिखित में से कौन सा मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर होता जा रहा है? मरुस्थलीय बालू, जलोढ़, पाटजोलिक या लेटराइट। अब देखिए यहाँ पर ये इन दो शब्दों का अर्थ आप लोग समझ लीजिए क्योंकि अर्थ नहीं पता होता इसीलिए गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। अतिरेक का मतलब होता है अधिकता, अनुर्वर मतलब इनफर्टाइल, मतलब, अ, जब मतलब अनुर, अनुर, अनुर्वर का मतलब है अनुर्वर, ठीक है, मतलब उर्वरता जिसकी कम होने लगे, ठीक है। निम-, तो किसकी हो जाएगी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, लेटेराइट, ठीक। नेक्स्ट है, गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है, भावर, बांगर, खादर या खोंडोलाइट। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी, बांगर, ठीक है। गंग-, गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? बांगर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, करेवास मृत्तिका जो जाफरान मतलब केसर का एक स्थानीय प्रकार के उत्पादन के लिए उपयोगी है पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? कश्मीर हिमालय में, गढ़वाल हिमालय में, नेपाल हिमालय में, पूर्वी हिमालय में या उपरोक्त में से कोई नहीं। तीसरे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, कश्मीर हिमालय में, ठीक है। करेवास मृत्तिका जो क्या है? जाफरान मतलब केसर का एक स्थानीय प्रकार है। नेक्स्ट है, कृषि भूमि में किसके पौधे उगाने से भूमि का अपरदन अधिकतम तीव्रता से होता है? ठीक है, किसके पौधे अगर लगाएं तो भूमि का अपरदन ज्यादा जल्दी होगा? सोरघम, आलू, गेहूं या क्लोवर।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन ए सोरघम मतलब ज्वार होता है, ठीक है, ज्वार। भूमि अपरदन बहुत तेजी से होगा अगर इसका मतलब इसके पौधे लगाएं अगर, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे जंगल की आग कहा जाता है? बोहिनिया बेरीगेटा, जे जेकेरांडा मेमोसाफोलिया, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा या टेक्टोना ग्रांडिस। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी ब्यूटीना मोनोस्पर्मा। ठीक है, इस ये क्यों है? क्योंकि इसके जो आकर्षक फूल हैं उसके कारण इसको क्या कहा जाता है? जंगल की आग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटीलोपो ऑरिक्स और चीरू के बीच क्या अंतर है? चीरू, ठीक है, ऑरिक्स गर्म और शुष्क क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित है, जबकि चीरू, ठीक है, जबकि चीरू ठंडे उच्च पर्वतीय घास के मैदान और अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्रों में रहने के लिए। ऑरिक्स का शिकार उनके सर्वांगों के लिए किया जाता है, जबकि चीरू का शिकार कस्तूरी के लिए। ऑरिक्स केवल पश्चिमी भारत में मिलता है, जबकि चीरू केवल उत्तर भारत में मिलता है। उपरोक्त कथनों ए, बी तथा सी में से कोई सही नहीं है। अंतर पूछा गया है, तो अंतर जो है वो है ऑप्शन बी है। ऑरिक्स का शिकार उनके श्रृंगाभों के लिए किया जाता है, जबकि चीरू का शिकार कस्तूरी के लिए किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, जीवन रक्षक अथवा बचाव सिंचाई इंगित करती है। लगातार पानी का बहाव, क्रांतिक समृद्धि अवस्था पर सिंचाई, पीडब्ल्यूपी सिंचाई या गीला करना फिर सुखाना। जीवन रक्षक या तो या फिर बचाव सिंचाई किसको कहते हैं? तो सातवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी पीडब्ल्यूपी सिंचाई। ठीक है, पानी की न्यूनतम मात्रा को इंगित करता है। ठीक है, पानी की जो बचाव है, बचाव सिंचाई वही होता है, क्योंकि ये पानी की जो पानी की न्यूनतम मात्रा को ये इंगित करता है, पीडब्ल्यूपी। नेक्स्ट है, भारत में माला नहर तंत्र को प्रस्तावित किया था के एल राव ने, दिनशा जे दस्तूर ने, विश्वेश्वरैया ने, वाई के अलग ने। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी दिनशा जे दस्तूर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, समुद्रगुप्त के समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, दारा शिकोह। नवे का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका उल्लेख मिलता है? जहांगीर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, ईसा की तीसरी शताब्दी में जबकि हूण आक्रमण से रोमन साम्राज्य समाप्त हो गया, भारतीय व्यापारिक अधिकाधिक निर्भर हो, निर्भर हो गए किस पे हो गए? अफ्रीकी व्यापार पर, पश्चिमी यूरोप व्यापार पर, दक्षिण पूर्व एशियाई व्यापार पर या मध्य पूर्वी व्यापार पर।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पश्चिमी यूरोप व्यापार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कुमारगुप्त प्रथम, मंदसौर अभिलेख, पथिक, तक्षशिला अभिलेख, प्रभावती गुप्ता, उदय उदयगिरि गुहा अभिलेख या समुद्रगुप्त एरण अभिलेख। कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ये उम्मीद है आप लोगों को पता ही होगा। ठीक है, प्रभावती गुप्ता, इनका उदयगिरि गुहा अभिलेख से कोई संबंध नहीं, बाकी तीनों सही है। कुमारगुप्त प्रथम, मंदसौर अभिलेख, पथिक, तक्षशिला, समुद्रगुप्त एरण अभिलेख। ठीक है, नेक्स्ट है, भारतीय यात्रा में फायान ने एक अस्पताल का उल्लेख किया है, यह स्थित था उज्जैन में, कौशाम्बी में, ताम्रलिप्ति में या पाटलिपुत्र में? इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, पाटलिपुत्र में स्थित था। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत में सिकाई सिकाई सॉरी सिंचाई कर को कहते थे बिद कभागम, हिरण्य, उदरंग या उपरनिका। तो इसका इसका जो राइट आंसर है वो है बिदक भागम। ठीक है, बिद कभागम। नेक्स्ट है, मौखरी शासकों की राजधानी थी थानेश्वर, कन्नौज, पुरुषपुर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो मौखरी शासक थे उनकी जो राजधानी थी वो थी Kannauj. Next question, question number fifteen, चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? फो क्वा क्वो की, इन तू, सी यू की या सिकिया पेपोनो। तो भारत का जो उल्लेख है, भारत नाम का जो उल्लेख है वो इन तू के नाम से करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सही युग्म सही है? ठीक है, दरबारी कवि और राजा, अमीर खुसरो, चंद्रगुप्त द्वितीय, कालिदास, समुद्रगुप्त, हरिसेन, अलाउद्दीन खिलजी और बाणभट्ट, हर्षवर्धन। कौन सा सही है ये तो देखने से ही पता चल रहा है। ठीक है, बाणभट्ट और हर्षवर्धन ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसका सुमेल सही है? अनुच्छेद सत्रह न्याय के समक्ष समानता, अनुच्छेद अठहत्तर संसद का गठन, अनुच्छेद एक सौ बानवे संसद सदस्यों के वेतन एवं भत्ते, अनुच्छेद तीन सौ बावन आपात स्थिति की घोषणा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, अनुच्छेद तीन सौ बावन आपात स्थिति की घोषणा। ठीक है, ये बिल्कुल सही सुमेलित है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में निम्न में से क्या उपबंधित नहीं है? संघ के मंत्री के लिए पद की शपथ का प्रारूप, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप, भारत के राष्ट्रपति के लिए पद की शपथ का प्रारूप, संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, भारत के राष्ट्रपति के लिए पद की शपथ का प्रारूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का है? पुलिस, आपराधिक मामले, रेडियो और टेलीविजन, विदेशी मामले।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, आपराधिक मामले ये समवर्ती सूची से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान शिक्षा प्रभाव पर प्रभाव डालते हैं? राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकाय, पंचम अनुसूची, षष्ठ अनुसूची, सप्तम अनुसूची या उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त सभी। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन एफ, उपरोक्त सभी। इसीलिए इसको यहाँ पे एफ तक रख दिया गया क्योंकि ये सभी जो शिक्षा का प्रावधान का पर प्रभाव डालते हैं वो सारे हैं इसमें। ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी हैं, ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकाय भी है, पंचम अनुसूची भी है, षष्ठ अनुसूची भी है और सप्तम अनुसूची भी है, इसलिए उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? पंचायत भाग नौ, नगर पालिकाएं भाग नौ का, सहकारी समिति भाग नौ खा, अधिकरण भाग दस। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। कौन सा सुमेलित नहीं है? अधिकरण भाग दस में नहीं होगा, भाग दस में होता है अनुसूचित जातियां, ठीक है, एस सी कैटेगरी। ठीक है, और अधिकरणों की व्याख्या जो होती है वो होती है चौदह का में। ठीक है, बाकी सारे सही है। पंचायत भाग नौ, नगर पालिकाएं नौ का, सरकार सहकारी समितियां नौ खा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है प्रजातांत्रिक भारत शब्दों से, जनता के जनतंत्र जनतंत्र शब्दों से, जनता के लोकतंत्र शब्दों से या हम भारत के लोग शब्दों से। तो ये तो इजी को आंसर हो गया एक तरीके से। इसका जो राइट आंसर होगा हम भारत के लोग। ठीक है, जो स्टार्टिंग होती है प्रस्तावना में वो यही होती है, हम भारत के लोग से स्टार्ट होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित निम्न में से कौन सुशासन की विशेषता नहीं है? जवाबदेही, पारदर्शिता, कानून का नियम, लाल फीता शाही। इसका भी राइट आंसर ऑप्शन डी है, लाल फीता शाही। ये भी एक तरीके से इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, भारतीय राजनीतिक पद्धति के बारे में निम्न में से कौन सही नहीं है? धर्मनिरपेक्ष राज्य, संसदीय पद्धति की सरकार, संघीय नीति, राष्ट्रपतीय पद्धति की सरकार। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, राज राष्ट्रपतीय पद्धति की सरकार नहीं है। ठीक है, कौन सही नहीं है? ये नहीं है भारत में, बाकी तीनों हैं। धर्मनिरपेक्ष राज्य भी है, संसदीय पद्धति की सरकार है, संघीय नीति भी है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर इसमें होगा डी, राष्ट्रपति पद्धति की सरकार, ये नहीं होगा। नेक्स्ट है, युगांतर पार्टी का नेतृत्व किया था जतीन्द्रनाथ मुखर्जी ने, सचेंद्रनाथ सान्याल ने, रास बिहारी बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जतीन्द्रनाथ मुखर्जी ने युगांतर पार्टी का नेतृत्व किया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ को शुरू किया था? श्याम श्यामजी कृष्ण वर्मा ने, विनायक दामोदर सावरकर ने, लाला हरदयाल ने, सोहन सिंह भाकना ने।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B, V D Savarkar, Vinayak Damodar Savarkar ने मित्र मेला संघ को शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 का संबंध इनमें से किसके साथ है? सावरकर, अजीत सिंह, प्रफुल्ल चाकी, बिपिन चंद्र पाल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, मुजफ्फरनगर बम कांड जो 1908 में हुआ था, इसमें प्रफुल्ल चाकी और एक और नाम था खुदीराम बोस का, ठीक, खुदीराम बोस। तो ये दोनों नाम आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन गठित की गई थी सुभाष चंद्र बोस द्वारा, रास बिहारी बोस द्वारा, चंद्रशेखर आजाद द्वारा या सरदार भगत सिंह के द्वारा। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, चंद्रशेखर आजाद के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह का स्मारक कहाँ स्थित है? फिरोजपुर में, अमृतसर में, लुधियाना में या गुरदासपुर में? इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए, फिरोजपुर में भगत सिंह का स्मारक स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? जतिन दास मुठभेड़ के दौरान मतलब मृत्यु कहाँ हुई, किस तरीके से हुई थी? चंद्रशेखर आजाद फांसी, भगत सिंह भूख हड़ताल या कल्पना दत्त आजीवन कारावास। तो कौन सुमेलित है? सुमेलित वाला है ऑप्शन डी, कल्पना दत्त आजीवन कारावास। ठीक है, दो तो आपको कंफर्म ही पता है कि भगत सिंह की फांसी हुई थी और चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ के दौरान, ठीक है, आखिरी में खुद को गोली मार ली थी। ठीक है, तो ये तो दो कंफर्म है, कल्पना दत्त यहाँ आजीवन कारावास, यही आंसर होगा। मरीजों के पेट के अंदर का परीक्षण करने हेतु डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त एंडोस्कोप निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन, प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का सकल आंतरिक परावर्तन। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, प्रकाश का सकल आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेब क्रॉलर को इस रूप से भी जाना जाता है, link directory, search optimiser, web spider या वेब मैनेजर। बत्तीस का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी, वेब स्पाइडर के नाम से वेब, वेब क्रॉलर को, को जाना जाता है। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ अनुत्क्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है? कार्बन डाइऑक्साइड, शुद्ध nitrogen gas, carbon monoxide, carbon dioxide और हीलियम का मिश्रण। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है? हीमोग्लोबिन के साथ अनुत्क्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसका उपयोग यूरिया उर्वरक के उत्पादन में किया जाता है? Carbon dioxide, sulphur dioxide, chlorine, nitric अम्ल। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, बड़े पैमाने पर यूरिया का निर्माण द्रव NH3 और CO2 से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? जीवजात, पारिस्थितिकीय पदचाप, जीवोम या निकेत। ये क्वेश्चन शायद पहले भी एक बार किसी पीडीएफ में आ चुका है।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पारिस्थितिकीय पदछाप। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वच्छ जल समुदाय में लैटिंग लैंटिक आवास का उदाहरण है। तालाब एवं दलदल, झरना एवं नदी, तालाब एवं नदी, उपयुक्त सभी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, तालाब एवं दलदल, लैंटिक आवास का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है? एकोक्लाइन, हेलोक्लाइन, पिक्नोक्लाइन, थर्मोक्लाइन। तो ये होगा option C, pycnocline. Next question, question number thirty eight, निम्नांकित में से क्रायोबैंक एक्स सी टू संरक्षण के लिए कौन सी गैस सामान्यतः प्रयोग होती है? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या मीथेन। इसका जो राइट आंसर है वो है option A, nitrogen. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा स्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है? मांग पर नियंत्रण, मुद्रा की पूर्ति पर नियंत्रण, ब्याज दर को कम करना या वस्तुओं की राशनिंग। कौन मुद्रा स्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ब्याज दर को कम करना, बाकी सारे होंगे। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, मुद्रा अवमूल्यन का अर्थ है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रयुक्त प्रमुख मुद्राओं की तुलना में मूल्य में गिरावट, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मुद्रा को अपना स्तर ढूँढने की अनुमति, आईएमएफ तथा डब्ल्यूबी की सहायता से, वर्ल्ड बैंक की सहायता से मुद्रा का मूल्य निर्धारित करना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रयुक्त प्रयुक्त प्रमुख मुद्राओं की तुलना में मूल्य में गिरावट, मुद्रा अवमूल्यन कहलाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये चालीस क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए। और ठीक है, और उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और ठीक है, आप लोग सब थोड़ा सा अपनी तैयारी तेज कर दीजिए और जहाँ से भी आपको क्वेश्चंस मिले, इस समय क्वेश्चंस आप जितने ज़्यादा सॉल्व करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। जितने प्रैक्टिस सेट हैं, ठीक है, उन सबके क्वेश्चंस आपको एकदम रटे होने चाहिए, या उनका एक्सप्लेनेशन भी लास्ट में दिया होता है, कुछ जो प्रैक्टिस सेट होते हैं उसमें जाकर उनका एक्सप्लेनेशन भी आपको पता हो, तब आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। जितना आप कर पाएँ, जितने आपके पास बुक्स हैं उनसे देख पाएँ। अभी आपके पास समय है, आप चाहें तो उसको अच्छे से देख सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।